Namaskar Dosto, apke apne YouTube channel startup ki kahani में स्वागत है। दोस्तों, एक और Business News के इस video में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले कि हम Business News स्टार्ट करें, मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे Startup ki kahani YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों हमारी videos ज़रूर देखें। हम बहुत ही इंटरेस्टिंग videos बनाते हैं और मैंने कुछ इंटरेस्टिंग videos बना रखे हैं, top five Bollywood movies, premium course, और दोस्तों मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू चाइना पे शेयर किया है, तो ज़रूर देखें। अभी दोस्तों चाइना को लेके बहुत अच्छी खबर आई है, इंडियन गवर्नमेंट ने किया है। दोस्तों अमेजॉन को लेके बहुत सारी न्यूज़ है। तो दोस्तों होप आपको ये video अच्छा लगेगा, तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। और दोस्तों मेरी एक नई video आने वाली है जस्ट डायल पे एक से दो दिन में, तो उसके लिए सब्सक्राइब करके रखें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा ले, जिससे कि हमारी video सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इंडियन गवर्नमेंट ने करीब 59 mobile app, Chinese mobile app को बैन कर दिया है। जो दोस्तों भारत में Chinese app थे उन्हें बैन कर दिया है। इसमें से दोस्तों मैं बता दूं आपको, Tiktok, यूसी ब्राउज़र, ऐसे बहुत सारे ऐप है। दोस्तों इंडियन गवर्नमेंट का कहना है कि ये भारत के संप्रभुता, अखंडता और राष्ट्रीयता के लिए हानिकारक हैं, इसलिए उन्हें इन पर बैन लगा रखा है। दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कौन-कौन से ऐप हैं। तो दोस्तों इसमें famous app Tiktok, SHAREit, UC browser, Baidu, Clash of Kings दोस्तों जो गेम है, एक बैटरी सेवर है, ड्यू बैटरी सेवर, दोस्तों आपने भी ये बहुत इस्तेमाल किया होगा इस ड्यू बैटरी सेवर। इस तरह से दोस्तों यूसी ब्राउज़र आप देख सकते हैं, पैरेलल स्पेस दोस्तों दो ऐप इस्तेमाल करते हैं हम लोग, you video, photo wonder, wonder camera, ये इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं करीब 59 ऐप्स हैं। तो दोस्तों होप आप भी इसे अनइंस्टॉल मार दें। मैंने भी अपने फ़ोन से इन सब ऐप्स को अनइंस्टॉल मार चुका हूं। दोस्तों मैं कल एक सेपरेट video बनाऊंगा इस पर कि ये इस सिचुएशन का बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों दूसरी Business News की बात करें तो दोस्तों दूसरी Business News है दोस्तों साइबर सिक्योरिटी को लेकर दूसरी Business News आई है कि जो इंडियन गवर्नमेंट की राजमार्ग परिवहन प्राधिकरण है, मतलब दोस्तों एन एच आई है, उसका दोस्तों कुछ हैकर्स ने डाटा को हैक कर लिया है। लेकिन दोस्तों उन्होंने कहा है कि उनका कोई भी डाटा हैक नहीं हुआ है। एक दोस्तों रैंसम वेयर कर का रैंसम वेयर नाम का एक दोस्तों मालवेयर है जो दोस्तों उनके डाटा में डाल दिया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं रैंसम वेयर नाम का एक मालवेयर है जिससे दोस्तों उन पर हमला किया गया है। दोस्तों मैंने ये साइबर सिक्योरिटी के लिए इसलिए आपको बताया है क्योंकि दोस्तों आजकल साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड बहुत सारा खतरा इंडिया पे मंडरा रहा है लगातार। तो दोस्तों आप भी अपने डाटा को सुरक्षित रखें, मेरे आपसे यही आशा है। दूसरी न्यूज़ बात करूँ तो दोस्तों दूसरी न्यूज़ है दोस्तों दूसरी न्यूज़ है एस आर शिपिंग से, जिन्हें करीब पंद्रह सौ उनचालीस करोड़ रुपए का रुपए पर आए हैं, मतलब घाटा आया हुआ है इन्हें। इन्हें दोस्तों पिछले के पिछले साल मतलब 2019 में करीब पैंतीस सौ इक्यासी दशमलव उन्नीस करोड़ रुपए का घाटा हुआ था, जो इस साल कम होके पंद्रह सौ उनचालीस करोड़ रुपए आया है। दूसरी दोस्तों मैं Business News आपको बता दूं कि दोस्तों जो कोयला यूनियन है वो 2 और 3 जुलाई को दोस्तों स्ट्राइक पे जाने वाले हैं। तो कोयला यूनियन ने कहा है कि जो प्राइवेट का गवर्नमेंट ने प्राइवेट कंपनियों को भी अलाउ कर दिया है कोयला खदान के लिए, तो इसके लिए दोस्तों वो 2 से 3 जून को जा रहे हैं, 2 से 3 जुलाई को दोस्तों जा रहे हैं देशव्यापी हड़ताल पे। और दोस्तों वो सीधे सिर्फ कोयल मंत्री से बात करेंगे। जो दोस्तों अभी हमारे यहाँ कोयल मंत्री है प्रहलाद जोशी, उनसे ही डायरेक्ट वो बातचीत करेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट Business News के बारे में बात करूँ तो दोस्तों नेक्स्ट Business News है कि इंडिया में करीब दोस्तों 31% इन्वेस्टमेंट में कमी आई है। मतलब दो दोस्तों स्टार्टअप में इन्वेस्ट करते हैं तो वो करीब 31% है, ये करीब 2 बिलियन से ज़्यादा का स्टार्टअप है। वहीं मैं बात करूँ दोस्तों नेक्स्ट Business News की, तो नेक्स्ट Business News है दोस्तों जोमैटो के तरफ से। जोमैटो के जो दोस्तों कुछ वर्कर्स हैं कोलकाता में, उन्होंने अनजाने में दोस्तों उन्हें उन्हें पता चला कि ये इसमें अलीबाबा का मतलब चाइना का इन्वेस्टमेंट है करीब 26% का, तो उन्होंने दोस्तों स्ट्राइक के लिए मतलब अपना गुस्सा दिखाने के लिए, अपने देश के प्रति प्यार दिखाने के लिए उन्होंने अपने टी शर्ट्स को जला दिए और दोस्तों उन्होंने ये करके दिखाया है। तो दोस्तों इस करने से इसको कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इससे हमारी हमारे इंडियन गवर्नमेंट को और हमारी कंपनीज़ को ही नुकसान है। अगर दोस्तों करना ही है तो उन्हें हमें दूसरे तरीके से मात देना होगा, हमें अपना ही मैन्युफैक्चर हब बनना होगा और दोस्तों इस तरह से एक्सपोर्ट करना होगा। नेक्स्ट Business News दोस्तों बात करूं तो आप दोस्तों 3-4 Business News करीब दोस्तों अमेजॉन के तरफ से ही है। दोस्तों अमेजॉन के जो फाउंडर है Jeff Bezos, दोस्तों उन्होंने एक नई स्टार्टअप को बाय किया है। दोस्तों उस स्टार्टअप का नाम है जोक्स, जो दोस्तों आ, दो, जो दोस्तों इलेक्ट्रिक कार बनाती है, सेल्फ ड्राइविंग कार बनाती है। तो दोस्तों जो टेस्ला के ऑनर हैं एलॉन Musk, उन्होंने इस बात को लेकर Jeff Bezos को copy cat करार दिया है। copy cat उन्होंने इसलिए कहा कि दोस्तों एलॉन Musk जिस क्षेत्र में जाते हैं अमेजॉन भी उस क्षेत्र में जाते ही जा रहा है, मतलब घुस रहा है धीरे धीरे। इससे पहले भी दोस्तों Jeff Bezos ने ब्लू ओरिजिन नाम की कंपनी को खरीदा था। ये दोस्तों स्पेस एक्स जैसे दोस्तों स्पेस के लिए रॉकेट इन सब के लिए वर्क करती है, वैसे ही ब्लू ओरिजिन नाम की कंपनी भी वर्क करती है। तो दोस्तों इसको लेके इन्होंने इन्हें कैट कॉपी कहा है। ये दोस्तों आप इनका जो ट्वीट है वो देख सकते हैं, एलॉन Musk ने at the rate Jeff Bezos को कॉपी कहा है, ये देख सकते हैं आप, ये फाइनेंशियल टाइम ने पोस्ट किया है।
नेक्स्ट Business News मैं बात करूँ तो दोस्तों अमेजॉन इंडिया करीब बीस हज़ार स्टाफ्स को, टेम्प्रोरी स्टाफ्स को हायर करने जा रहा है। उनका कहना है कि दोस्तों वो स्टाफ्स को इसलिए हायर कर रहे हैं कि वो कॉल जो भी है इंटरनेशनल कॉल उन्हें मैनेज कर सकें। तो दोस्तों मैं बता दूं कौन-कौन से सिटी में हो रहा है ये। हैदराबाद, पुणे, कोयम्बटूर, नोएडा, कोलकाता, जयपुर, चंडीगढ़, बेंगलुरु, इंदौर, भोपाल और लखनऊ जैसे। अगर दोस्तों आप इनमें से कहीं से भी हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। और दोस्तों आपके लिए ये गुड न्यूज़ है, तो लगातार अमेजॉन के साथ बने रहें, उनका चेक करते रहें दोस्तों, हर जगह अप्लाई करते रहें। इससे दोस्तों अभी लॉकडाउन में बहुत का जॉब चला गया है, तो आपको ये जॉब की एक अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट Business News अमेजॉन से ही रिलेटेड दोस्तों वो मैं बात करूँ तो इस तरह से दोस्तों business news Amazon big Amazon और बिग बास्केट दोस्तों अब सभी सेलर से कंपनी का ओरिजिन पूछ रहा है। मतलब जो भी दोस्तों वो प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं अब वहाँ पे ने कंपनी का ओरिजिन डालना बहुत ज़रूरी है कि किस कंपनी से ये इस प्रोडक्ट का ओरिजिन हुआ है। दोस्तों कुछ दिनों पहले अभी इंडिया के साथ चाइना का तनावपूर्ण हुआ था, मतलब विवाद हुआ था, जिसमें 20 इंडियन सोल्जर्स शहीद हो गए थे। इसी से रिलेटेड दोस्तों अब गवर्नमेंट सब चीज़ों पर चाइना पर दोस्तों नकेल कसने के लिए हर तरह से बैन लगाने की कोशिश कर रही है। बैन नहीं कहूँगा दोस्तों, मतलब प्रतिबंध लगाने का मतलब उनका भारत में कम हस्तक्षेप रहे, तो इसलिए ये हर तरह से कदम उठाए जा रहे हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने दोस्तों ई कॉमर्स के साथ मीटिंग कर कर ये कहा कि आप जो भी इंडियन प्रोडक्ट्स, मतलब जो भी प्रोडक्ट्स रहेंगे वहाँ पे आप दोस्तों लोगों को ये बताना ज़रूरी होगा कि इनका कंट्री ऑफ ओरिजिन क्या है। अब नेक्स्ट Business News बात करूँ तो दोस्तों अमेजॉन पे है। अमेजॉन पे से दोस्तों आप लोकल स्टोर पे आप क्यूआर कोड से भी कुछ भी बाई कर सकेंगे। अमेजॉन पे दोस्तों इंडिया ने स्मार्ट स्टोर्स का एक ऑप्शन ओपन कर दिया है। दोस्तों इंडिया में अभी तीन सबसे ऊपर हैं, गूगल पे, फ़ोन पे और दोस्तों पेटीएम। आप दोस्तों तीसरे नंबर पे आ गया है अमेजॉन पे। अमेजॉन पे ने दोस्तों स्मार्ट स्टोर लॉन्च करके आप कहीं भी आप स्मार्ट स्टोर पर जाके जा पहले जहां आप गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम इस्तेमाल करते थे, वहीं आप दोस्तों आप अमेजॉन पे भी इस्तेमाल कर पाइएगा। तो ये दोस्तों हो गई अमेजॉन से रिलेटेड सभी Business News समाप्त। अब दोस्तों नेक्स्ट कुछ Business News को देख लेते हैं, किसने फंडिंग कैसे उठाई। तो दोस्तों Byjus है, Byjus ने दोस्तों अपनी वैल्यूएशन करीब 10.2 बिलियन करोड़ की है, जिससे कि दोस्तों उन उन्होंने 10.5 बिलियन करोड़ की दोस्तों उन्होंने अपनी वैल्यूएशन बताई है। ये दोस्तों इंडिया का सेकंड decacorn कंपनी बन चुका है। ये देख, देख सकते हैं दोस्तों, ये पेटीएम के बाद सेकंड decacorn कंपनी बनी है। इसमें दोस्तों करीब बॉन्ड कैपिटल जो एक सिलिकॉन वैली इन्वेस्टर है, उन्होंने इसमें कुछ इन्वेस्टमेंट किया है। ये दोस्तों अनडिस्क्लोज्ड अमाउंट, मतलब बताया नहीं गया है कि कितना इन्वेस्टमेंट किया है। दोस्तों Byjus ने इस साल का बहुत ज़्यादा ग्रोथ लॉकडाउन में हासिल किया है। इसके 30% दोस्तों इंक्रीजमेंट हुआ है। इसने दोस्तों पिछले साल टाइगर ग्लोबल से भी इन्वेस्टमेंट उठाया है। यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों करीब 400 मिलियन यूएस डॉलर में इन्होंने टाइगर ग्लोबल से कुछ फंडिंग उठाई थी। नेक्स्ट Business News के बारे में मैं बात करूँ तो दोस्तों बिग बास्केट का है। दोस्तों बिग बास्केट के में सेल में बहुत सारी ग्रोथ आई है। करीब दोस्तों बिग बास्केट अब 1 बिलियन का सेल कर रहा है पर ईयर। दोस्तों ये मिंत्रा के बाद दूसरा कंपनी है इंडिया में जो 1 बिलियन करीब सेल करने लगा। Online grocery basket has crossed an annual gross sale run rate of 1 billion for the first time in May. Strong consumer demand. दोस्तों ये जैसे जैसे डिमांड बढ़ रही है ग्रोसरी सेक्टर बहुत ज़्यादा दोस्तों ग्रो कर रहा है। आज दोस्तों सभी धीरे धीरे ग्रोसरी सेक्टर में जाते जा रहे हैं। दोस्तों अमेजॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, आप दोस्तों बहुत सारे ऐप को देख सकते हैं, डंजो हो गया। इसी तरह दोस्तों बिग बास्केट भी दोस्तों खिलाड़ी है। ये देख सकते हैं यहाँ दोस्तों फैशन पोर्टल मिंत्रा के बाद ये जो है दोस्तों बिग बास्केट दूसरी कंपनी है जो सबसे वन बिलियन टू बिलियन का ये जीएमपी मतलब ग्रॉस जो प्रॉफिट है मतलब सेल करते हैं वो पार कर चुका है। तो होप दोस्तों आप आज की आपको Business News अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों मुझे Business News बताने में मैं जानता हूं कि गड़बड़ हो गई है, लेकिन दोस्तों प्लीज़ आप समझ सकते हैं मैं आपको यहाँ पे इसलिए दोस्तों सभी सोर्स बता के करता हूँ कि आपको ये जेन्युइन Business News लगे, ना कि दोस्तों मैं कहीं से भी कुछ Business News उठा लूँ कहीं से भी और आपको झूठ मूठ के बताते रहूँ ये हो गया वो हो गया। तो दोस्तों उससे ही आपका लगेगा कि गलत न्यूज़ है, इसलिए मैं दोस्तों आपको सोर्स के साथ बताता हूँ और दोस्तों सभी बताता हूँ मैं Business News कहाँ से उठा रहा हूँ, जिससे कि दोस्तों आपको विश्वास आए और आप हमारे साथ बने रहें। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नेक्स्ट वीडियो जस्ट डायल पे आ रही है तो उसके लिए स्टे ट्यून रहें। थैंक्स.